हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? अक्सर मैं आपके सामने नई नई जानकारी लाता रहता हूं। पहली बार हमारे मध्य प्रदेश में शिक्षकों की भर्ती हो रही है, इससे रिलेटेड बुक्स मैंने अपने फेसबुक पेज @AtulkumarSharma09 पर पोस्ट कर दी। यहाँ पर शेयर की अमेजन की लिंक पोस्ट की, वर्ग 3 की बुक्स, CTET की बुक्स, MP PSC की सफलता के बहुत करीब आपको ले जाती है। तो दोस्तों जो आप कमेंट करते हैं उनसे ही बनता है मेरा अगला वीडियो। कल हमारा नोटिफिकेशन जारी हुआ है वर्ग 3 का, उससे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन आपने पूछे हैं दोस्तों, और मैं आपको रिप्लाई भी नहीं दे पाया और वीडियो भी उस पर नहीं ला पाया कि कल मैं लाइव आया था, उस समय मैं वीडियो लेकर आया था और आपके बहुत सारे क्वेश्चन थे कि सर पोस्टें कितनी हैं, इसमें रिजर्वेशन शो नहीं हो रहा है, सैलरी शो नहीं हो रही है, तो ये सारे क्वेश्चन। और बीएड वालों के तो क्वेश्चन काफ़ी थे कि सर इसमें एक लाइन ये लिखी है कि आपकी ज्वाइनिंग पर विचार किया जाएगा, इसका क्या मायने है। तो इन सारे सवालों के जवाब मैं लेकर आया हूं दोस्तों, आपको पूरे सवालों के जवाब दूंगा। उससे पहले आपके साथ मुझे अभी होना चाहिए था, आपके रिप्लाई भी देना चाहिए था, चूंकि मैं बिजी चल रहा हूं, आप सब जानते हैं, तो उस चक्कर में नहीं दे पा रहा हूं और कोशिश करता हूं कि जो भी आपके कमेंट आए उन्हें मैं वीडियो में शामिल करूं। तो चलें दोस्तों, पहले हम यही देख लेते हैं। जो पहला क्वेश्चन आपने किया है कि सर इस नोटिफिकेशन में ना तो कोई आरक्षण बताया गया है कि EWS वाला हो गया, हमारे OBC भाई बहन वाला हो गया, इसमें पोस्टें कितनी है वो नहीं बताई गई। लेकिन पोस्टें मैंने आपको बताया था कि हमारी जो नव दुनिया है उसमें न्यूज आई थी कि 17,000 पोस्टों पर भर्ती की जा रही है, है ना। तो वो मैंने न्यूज आपके साथ शेयर की थी जब ये नोटिफिकेशन आने वाला था, ठीक है। तो उसमें ये न्यूज आई थी उसके हवाले से, और इसमें सैलरी क्या होगी ये कुछ भी नहीं बताया गया। ये सारी प्रॉब्लम्स दोस्तों हो क्यों रही है कि हम वर्ग 1 और वर्ग 2 के नोटिफिकेशन की यूज टू हैं, यानी कि हमने वर्ग 1 और वर्ग 2 के नोटिफिकेशन को देखा है, उसे पढ़ा है, उसमें पोस्टें भी बताई गई थी, आपकी सैलरी भी बताई गई थी, आपकी कौन कौन से चरण होंगे, कैसे विज्ञापन जारी होगा, सब कुछ बताया गया था। क्योंकि उस नोटिफिकेशन के बाद यानी कि जो आपकी पात्रता परीक्षा थी जो कि प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड ने ली थी, उसके बाद आपको काउंसलिंग में ही बैठना था सीधा, बीच में कोई और आपको चीज नहीं थी कि आपको ये भी करना होगा, ये भी करना होगा, इसके बाद आप काउंसलिंग में जा सकते हो। आपके सामने एक ही शर्त थी कि वर्ग 1 और वर्ग 2 में फॉर्म फिल करो, अच्छे नंबर लेके आओ, उसके आधार पर आपकी काउंसलिंग शुरू हो जाएगी और जो जो आपकी नंबर है उनके आधार पर आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगी। इसके जो आपने देखा होगा न्यूज़पेपर में भी इसका जो विज्ञापन जारी हुआ था उसमें लिखा हुआ था साफ कि ये पहली शर्त है, यानी कि जो शर्तें हैं उनमें जो पहली कंडीशन है उसको ये पूरा करती है पात्रता परीक्षा। अब इसके बारे में विस्तार से बताऊं और आपके बीएड के बारे में विस्तार से बताऊं, उससे पहले इसमें कुछ पॉइंट दिए गए हैं नोटिफिकेशन, वो आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं, जिससे कि आपको और भी क्लियर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है।
इसमें लिखा है पेज नंबर, और बता दूं मैं आपको दोस्तों जिससे कि कंफ्यूजन में ना आए आप, पेज नंबर 4 पर है दोस्तों, और पेज नंबर 4 पर मैं आपके पढ़ने जा रहा हूं स्पष्टीकरण के अंतर्गत पहला पॉइंट। पहला पॉइंट क्या लिखा है, पात्रता परीक्षा में अहंकारी अंक प्राप्त करने के मास से नियुक्ति हेतु कोई दावा नहीं किया जा सकता। यानी कि आपने जो पासिंग मार्क है, जैसे कि रिजर्वेशन वालों को 75 नंबर लाने हैं और जनरल वालों को 90 नंबर लाने हैं, आपने वो प्राप्त कर लिए और आप पास भी हो गए इसमें, फिर भी आप दावा नहीं कर सकते कि हमें भैया भर्ती में ज्वाइनिंग दो, ये आप दावा नहीं कर सकते, पहला पॉइंट, ठीक है। दूसरा, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों जो मध्य प्रदेश के मूल निवासी, केवल उन्हें ही न्यूनतम 50% अंक का लाभ प्राप्त होगा। अन्य राज्यों के आवेदकों के लिए न्यूनतम अंक 60% होंगे। तो बहुत से भाई बहन ये कह रहे थे कि अन्य राज्य वाले इसमें फॉर्म फिल कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। पॉइंट नंबर 2 देखें, उसमें साफ लिखा हुआ है, साफ क्या लिखा है, अनुसूचित जाति, ठीक है, अनुसूचित जनजाति एवं अन्य पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों को मध्य प्रदेश के मूल निवासी हों, केवल उन्हीं को न्यूनतम 50% अंक का लाभ प्राप्त होगा। अन्य राज्य के आवेदकों के लिए न्यूनतम अंकारी अंक 60% होंगे। तो कल मेरे पास ऐसे काफी कमेंट आए कि सर ये बता दो कि अन्य राज्य वाले फॉर्म फिल कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, और मैं आपसे यही कहता हूं कि आप पूछ रहे हो, आपका एक है कि आप पूछ रहे हो और हमें बताना भी चाहिए, लेकिन सबसे बेहतर है आपका आंसर नोटिफिकेशन में। नोटिफिकेशन में जो लिखा है वो सर्वमान्य है, सर्वपरि है, उसे कोई भी नहीं काट सकता, ठीक है। तो हम भी नोटिफिकेशन में से ही आपके वीडियो बनाते हैं, तो नोटिफिकेशन में आप पॉइंट नंबर 2 पढ़ लें तो उसमें आपको पूरा साफ हो जाएगा कि अन्य राज्य वाले आवेदन कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, ठीक है। इसके अलावा दिव्यांगजनों आवेदकों के लिए न्यूनतम अहंकारी अंक 50% होंगे, तो जाहिर सी बात है कि रिजर्वेशन में ही आते हैं तो उन्हें भी 50%। इसके अलावा पात्रता परीक्षा में न्यूनतम हर अंक प्राप्त करने वाले प्रत्येक अभ्यर्थी को पात्रता पत्रक दिया जाएगा, जिसमें पात्रता परीक्षा के प्राप्त अंकों का दशमलव के 2 अंकों तक उल्लेख किया जाएगा, प्राप्त अंकों का राउंड अप नहीं किया जाएगा, ठीक है दोस्तों। राउंड अप का मतलब होता है कि जैसे मान लो आपको 89.54 नंबर आए, यानी कि 89.54 नंबर आए, तो उसे 90 नहीं किया जाएगा, वहीं की वहीं रखा जाएगा 2 अंकों तक, कि इधर आपके 89 हो गए, पॉइंट लग गया, 54 हो गए, बस वहीं तक। तो इसे राउंड अप नहीं किया जाएगा, जितने भी आपके दशमलव अंक है वो भी शो किए जाएंगे इस पत्रक में, ठीक है। अब इसमें जो पांचवा पॉइंट है दोस्तों, इसमें लिखा है इस पात्रता परीक्षा में हाथ प्राप्त आवेदकों में अशासकीय विद्यालयों के लिए भी नियुक्त किए जाने वाले शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी। यानी कि ये जो पात्रता परीक्षा है, जो अशासकीय यानी प्राइवेट स्कूल होते हैं उनमें भी नियुक्ति करने के लिए इस मार्कशीट जो आपको दी जाएगी पत्रक, वो वैलिड होगा दोस्तों, ठीक है। इसके बाद छठवां पॉइंट देख लेते हैं।
यह स्पष्ट किया जाता है कि प्रत्येक शिक्षा पात्रता परीक्षा अंकारी अंक प्राप्त करने के मात्र से किसी पर विशेष पर भर्ती का दावा नहीं किया जा सकता, क्योंकि प्राथमिक शिक्षा के पद पर नियुक्ति हेतु कई पात्रता की शर्तों में से एक शर्त की पूर्ति करता है। कई शर्तों, अब यहां पर ध्यान देना पॉइंट पे, जो छठवां पॉइंट है, बहुत सारी शर्तों में से सिर्फ एक शर्त पूरी करता है कि आपने ये परीक्षा क्वालिफाइड की है। एक उदाहरण आपको मैं शॉर्ट में बता देता हूं दोस्तों, जैसे कि आपने डीएड किया, डीएड से आप ये नहीं कह सकते कि हमें गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगी। डीएड मीन्स होता है कि आप उस जॉब के लिए एबल हो गए, यानी कि उस कंपटीशन में फॉर्म भरने के लिए एबल हो जो कि आपके शिक्षक पात्रता से संबंधित है। आप यदि डीएड बीएड नहीं हो तो उसमें नहीं बैठ सकते। तो एक आपकी जो शर्त है वो आपने पूरी की। फिर उसके बाद दूसरी शर्त कौन सी हो गई थी, वर्ग 1-2 का उदाहरण दूं कि आपको फॉर्म फिल करना है, फॉर्म फिल करने के बाद आपको एग्जाम देना है, एग्जाम देने के बाद उसमें अच्छे नंबर लाने हैं, फिर काउंसलिंग में जाओगे। ये सारी शर्तें हो गई। तो यहां पर पहली शर्त क्या है कि आपको एमपी टेट पास होना चाहिए प्राथमिक शिक्षक बनने के लिए, ये पहली शर्त है। इसके आगे की कौन कौन सी शर्तें होंगी उस पर भी मैं आपको बता देता हूं, लेकिन मैं श्योर नहीं हूं कि ये शर्तें इस पर लागू होंगी कि नहीं होंगी। मैं यहां पर बात करने जा रहा हूं शिक्षा नीति 2019-20। आपको पता है शिक्षा नीति 2019-20 के बीच में भी चलाई गई थी कि हमारी वर्ग 1 और वर्ग 2 पर लागू होगी, जबकि होनी नहीं थी क्योंकि भर्ती पुरानी थी। लेकिन आगे वाली भर्ती पर जितनी भी शिक्षक होंगी और किसी भी राज्य में होगी उसका प्रभाव पड़ेगा। जो शिक्षा नीति है 2019-20, जिसमें कहा गया है कि एक आप कोई भी टेट पास करोगे, सी टेट हो गया एक, तो वो केंद्रीय विद्यालय लेवल का होता है, एक राज्य का टेट होता है, जैसे हमारा एमपी टेट है, यूपी टेट है, आर टेट है, राजस्थान टेट है, तो एमपी टेट आप पास करोगे। उसमें यह भी प्रावधान किया गया कि एक आपकी डेमो क्लासेस भी होगी। डेमो क्लासेस मीन्स आप कैसे पढ़ाते हो उसका एक वीडियो बनेगा 8 मिनट का, 10 मिनट का, एक पोर्टल पर वो अपलोड किया जाएगा। उसके बाद इंटरव्यू का भी प्रावधान है उसमें दोस्तों, इंटरव्यू का भी प्रावधान है। मीन्स ये बहुत सारी शर्तें थी आपके 2019-20 शिक्षा नीति में। इनमें से कितनी शर्तें एमपी टेट जो होगा और जो आगामी भर्ती होगी उन पर लागू होंगी, कितनी प्रभावी होंगी, ये भविष्य के गर्त में है, क्योंकि राज्य अपने हिसाब से कौन सी शर्तें इनमें से लेनी है, किस हिसाब से डिजाइन करना है आपका स्ट्रक्चर, वो उनके पास पूरे नियम सुरक्षित हैं दोस्तों। तो इसमें साफ लिखा है पॉइंट नंबर 6 में कि यह स्पष्ट किया जाता है कि प्राथमिक शिक्षा पात्रता परीक्षा अंकारी अंक प्राप्त करने मात्र से किसी पर विशेष भर्ती का दावा नहीं किया जा सकता, क्योंकि प्राथमिक शिक्षा पद पर नियुक्त हेतु कई पात्रता की शर्तों में से एक शर्त पूरी करेगा। पात्रता की और शर्तें हैं उनमें से सिर्फ एक पूर्ति करेगा। ठीक है दोस्तों, और जो आप वर्ग 1 और वर्ग 2 से इसे कंपेयर कर रहे हैं तो उसमें सिर्फ एक ही शर्त थी कि प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड के जो एग्जाम है उसमें आप अच्छे नंबर लाओ और टीचर बन जाओ। इसमें ऐसा नहीं है। और मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो शिक्षा नीति 2019-20 है वो आगामी जितनी भी टीचिंग होगी हमारी एमपी में नहीं कहीं भी टीचिंग होगी, अन्य राज्य में भी होगी, उस पर प्रभावी है। और उसमें से कितने नियम लागू होंगे वो आपको कब मालूम चलेगा, जब आपकी विज्ञप्ति जारी होगी भर्ती से संबंधित। इसलिए आप बोल रहे हो ना कि इसमें रिजर्वेशन नहीं बताया गया है, इसमें EWS हो गया या कुछ भी रिजर्वेशन हो गया, वो क्यों शो नहीं किया गया, पोस्टें क्यों शो नहीं की गई हैं, क्योंकि ये सब चीजें आपकी विज्ञप्ति में शो होती हैं जब आपकी जॉब के लिए विज्ञप्ति जारी होगी। उसमें से पहली शर्त यह है कि आपको MP TET pass होना चाहिए। यदि आप पास नहीं हो, यदि उसमें आपकी अच्छी रैंकिंग नहीं है तो डेफिनेटली आप उस लेवल पर नहीं जा पाओगे, पहले लेवल पर ही अटक जाओगे। पहला लेवल कौन सा है कि MP TET में आपकी रैंकिंग यानी कि आपके नंबर अच्छे आने चाहिए। जितनी भी मेहनत कर सको आपके हाथ में है, आपका किस्मत आपके हाथ में है, जिसे आप बदल सकते हो, बना सकते हो। तो MP TET में आप जितने अच्छे नंबर लाओगे उतने ही सुनहरा मौका आपके सामने बनेगा और आगे के जो भी चरण हैं, जो भी शर्तें हैं, उन्हें भी आप आसानी से पूरा कर सकोगे। तो पहला फोकस पहले कदम पर होना चाहिए, फर्स्ट स्टेप पर होना चाहिए। फॉर्म फिल करके अच्छे से तैयारी करो जिससे कि अच्छे नंबर ला सको। हम इसमें आठवां पॉइंट देख लेते हैं। आठवां पॉइंट तो आपके प्रश्न पत्र में पैडागॉजी, भाषा 1, भाषा 2 ये है, तो ये तो आप पढ़ ही लोगे, इसमें कुछ नहीं है। मीन्स सिलेबस से संबंधित है, उस पर मैं अलग ही वीडियो ले आऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है। और इसके आवेदन करने के अभ्यर्थी की न्यूनतम आयु दिनांक 1 जनवरी 2020 को 21 वर्ष होनी चाहिए। 1 जनवरी 2020 को 21 वर्ष होनी चाहिए, इसमें ये लिखा हुआ है साहब। इसमें अधिकतम आयु का प्रावधान क्यों नहीं किया गया, क्योंकि ये आपकी सिर्फ पहली शर्त पूरी कर रही है। जो आपकी विज्ञप्ति निकलेगी उसमें न्यूनतम आपकी आयु भी आएगी, न्यूनतम तो इसमें 21 आ गई, अधिकतम भी आयु उसमें आएगी जब आप अप्लाई करोगे, जब आपकी विज्ञप्ति निकलेगी। ठीक है दोस्तों, तो यहां तक समझ में आ गया आपको। अब इसके अलावा बहुत से भाई बहन ये कह रहे हैं कि सर इसमें एक बीएड का दिया हुआ है कि बीएड का जो है हम उस पर विचार करेंगे। तो दोस्तों ये आपके मन में शायद ये दिया हुआ है, आपके पेज नंबर 3 पर दिया हुआ है दोस्तों, और पॉइंट नंबर दिया गया है आपका दूसरे नंबर पे, और इसमें लिखा है बीएड वाले अप्लाई तो कर ही सकते हैं, ये तो आपके सामने क्लियर ही हो गया, डीएड डीएलएड हो या बीएड हो अप्लाई तो कर ही सकते हैं। अब इसमें एक शर्त लिखी है, वो उसके बारे में ही मैं बात कर देता हूँ।
50% अंकों के साथ स्नातक तथा शिक्षा स्नातक में बीएड जिसने राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान से शिक्षा स्नातक की उपाधि प्राप्त की हो, उस पर कक्षा 1 से 5 तक पढ़ाने के लिए अध्यापक के रूप में नियुक्त हेतु विचार किया जाएगा। अब यहाँ पे नियुक्त हेतु विचार किया जाएगा और आपके मन में क्या चल रहा होगा, मुझे पता है कि कुछ दिन पहले खबर आई थी और बिहार की न्यूज़पेपर से ही आई थी कि प्राथमिकता जो है डीएड या डीएलएड वालों को दी जाएगी, बीएड वालों को नहीं दी जाएगी। ये सिर्फ न्यूज़पेपर में आया था, ऐसा अभी तक नियम नहीं बना है, सिर्फ न्यूज़पेपर में ये न्यूज आई थी। उसे कनेक्ट कर लिया आपने एमपी टेट से और इसमें ये लाइन पढ़कर के नियुक्ति हेतु विचार किया जाएगा, आपके मन में आ गया होगा हाँ यार अब तो बीएड वाले गए, डीएड वालों को ही मौका है। ऐसा नहीं है, नियुक्ति हेतु विचार किया जाएगा। फर्स्ट कंडीशन है ब्रिज कोर्स करना पड़ेगा 6 मंथ का और वो आपको नियुक्ति के बाद करना पड़ेगा। सेकेंड है कि जो बीएड के जितने नियम बदले गए हैं उनके अनुसार कोई और प्रावधान है तो वो भी देखा जाएगा। तो ये सारे जो प्रावधान है, क्योंकि प्राइमरी स्कूल में यदि आपको ज्वाइनिंग दे रहे हैं बीएड वालों को, तो यदि आपसे फॉर्म फिल करा रहे हैं और ये पास करने की बोल रहे हैं तो आपको ज्वाइनिंग तो मिलेगी, लेकिन उसमें कुछ शर्तें रहेंगी। पहली शर्त तो मैंने आपको बता दी कि ज्वाइनिंग के बाद ब्रिज कोर्स 6 महीने का करना होगा। ऐसी 2-3 और शर्तें हो सकती है, उनमें देखकर फिर आप पर विचार किया जाएगा। तो इसका मतलब ये नहीं है कि डीएड वालों को प्राथमिकता दे दी, बीएड वालों को नहीं दी, ये न सोचें, क्योंकि फिर आपका फॉर्म फिल नहीं कराते दोस्तों। तो इससे आप दूर रहें, क्योंकि ये आपको आपके एग्जाम से दूर कर देगा। आपका जो फर्स्ट स्टेप है ना कि अच्छी रैंकिंग, अच्छे नंबर लाने हैं ना, उससे ये दूर कर देगा। तो इससे बिल्कुल भी आप निराश या दुखी या हताश ना हो। जो बीएड वाले हैं, ये भविष्य के गर्त के नियम है। मैं हमेशा कहता हूं कि इन नियमों में यदि उलझ जाओगे तो अपनी तैयारी कब करोगे। तो डेफिनेटली आपको तैयारी करनी चाहिए। बीएड वाले वर्ग 3 में जब ज्वाइनिंग होगी तो उनके लिए जो भी नियम होंगे उन्हें आप पालन करेंगे और 100% करेंगे तभी आपकी ज्वाइनिंग हो पाएगी। तो वो तब की बात है। अभी आपके सामने सिर्फ एक ही लक्ष्य है कि जितना भी आपका समय है वो आप अपनी जो एग्जाम है उसके लिए प्रिपरेशन में बैठाएं, क्योंकि ये जो नियम है दोस्तों वो आगामी जो आपकी ज्वाइनिंग निकलेगी, यानी कि जो आपकी विज्ञप्ति जारी होगी, जैसे कि नई दुनिया में कहा था 17,000 पोस्टें और भी बढ़ सकती हैं, तो उनमें जो विज्ञप्ति जारी हुई उसमें रिजर्वेशन भी आ जाएगा, किस हिसाब से रिजर्वेशन दिया है, पोस्टें भी सारी शो हो जाएंगी आपकी, आयु सीमा अधिक कितनी रहेगी, क्योंकि इसमें आयु सीमा सिर्फ 21 तो दी गई है लेकिन अधिकतम कितनी रहेगी वो भी उसमें शो हो जाएगी, सब कुछ उसमें हो जाएगा। तो अभी आपको डरने की, घबराने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ फॉर्म फिल करें और अच्छे से एग्जाम क्रैक करें। उसके बाद फिर जो आपकी विज्ञप्ति जारी होगी वर्ग 3 की प्राथमिक शाला शिक्षक की, और इसकी 2 साल तक वैलिडिटी रखी गई है, तो 2 साल में आपकी ज्वाइनिंग होनी ही होनी है और पोस्टें अच्छी खासी आएंगी दोस्तों। तो इस मन में भी मलाल ना लाएं कि पोस्टें नहीं बताई गई हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये एक आप टेट मानकर चलें, जैसे एमपी टेट है और पहली शर्त पूरी कर रहे हैं, फिर उसके बाद जो भी शर्तें होंगी, इसमें MP TET के बाद डायरेक्ट आपकी काउंसलिंग हो जाती है क्या, या फिर MP TET clear करने के बाद इंटरव्यू का प्रावधान है क्या, या MP TET करने के बाद कोई और प्रावधान है क्या, वो सब सामने आपके आ जाएगा जब ये एग्जाम हो जाएंगे। कम समय है आपके पास, अप्रैल तक का समय है, तो प्लीज दोस्तों इन चीजों में ना पढ़कर फार्म फिल करें अच्छे से और फिर तैयारी करें अच्छे से। पहला स्टेप जो है, पहला चरण है, उसे पूरा करें और फिर बाकी की जो नियम है वो आते रहेंगे आपके विज्ञप्ति के साथ दोस्तों, ठीक है। तो ये वीडियो ऐसा ही था दोस्तों, अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और जिन भाई बहनों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब करें, क्योंकि अक्सर ऐसे वीडियो मैं लाता रहता हूं। आपने इस वीडियो को देखने के लिए इतना समय निकाला, उसके लिए आपको तहे दिल से धन्यवाद दोस्तों।